पूलिस ने साइबर फ्राट गैंग किया भांडा फोड साइबर ठग ठगी गैंगे 6 सदस हुए गिरपतार परधान मंतरी आवाज दिलाने के नाम पर करते थे ठगी सरकारी होजनाव में सबसीडी लाटरी लिकाले का लालज दे कर करते थे ठगी बताते चले कि 4,83,000 रुपए तीन बाएक दस मोबाईल 27 शिमकार्ड दो तमंचा हुआ कार्टूस को बरामत किया है बाएंग खातों में जमा एक लाग 35,000 रुपए फ्रीज भी कर दिया गया है थाना भूंगाओ पूलिस वा साइबर सेल को बहुत बड़ी सफलता मिली है पेस है हमारे समबादाता की ये खास भी बोर्ट पेस और इंस्पक्टर भूंगाओ ने एक मिल करके एक साइबर फराट के गैंग को पकड़ा है इसमें छे लोग पकड़े गए हैं इसमें जो दीपक है सचेडी कानपूर का रहने वाला है इसका सरगना है इसके साथी जो पकड़े गए हो अमित पंकज, रभींद, नीरज और भिकास हैं थाना भूगाओं में एक मुगदमा पंजीकरत हुआ था जिसमें बाबू राम है जिनसे परधान मंत्री आवास योजना के तहत आवास दिलाने के नाम पे 69,200 रुपए इन्होंने ठगी की थी और एक एकाउंट में टलवाया था उसके बाद इनको जब पकड़ा गया तो इन्होंने पूरी खेटना का परताफास किया है और जो फरजी एकाउंट हैं उसको हम लोगों ने ट्रेस कर लिया है और जो जिस सिम का यूज करते थे उसको बरामत कर लिया गया है साथ ही इनके कबजे से 4,83,000 रुपए नगत 1,35,000 रुपए इनके बिभिन खातों में हैं जो दूसरे जगे से ठगी किये थे उनको उनके खातों में हैं उनको फ्रीज कराया गया है इनके कबजे से 3 मोटर साइकले बरामत हुई है 27 सिमकिट बरामत हुई है 10 ऐसे सिम बरामत हुए है जो ये बिभिन लोगों को किसे के साथ ठगी करते थे और तो के पास असलहे और काटूस बरामत हुए है तो इस प्रकार से ये बहुत ही सातिर साइवर फ्राट का गैंग है जो बहुत सारे लोगों को ठगा है ये इसमें से जो हमारा या मुकदमा पंजी करत हुआ था उससे सम्मंदित सारी चीज़ें बरामद हो गई है और इसमें कुछ और लोगों के साथ इन्हों ठगी की है जो लगबग 6 लोग संदिग्ध नाम बताये गए हैं उनको भी हम ठ्रे इनको हवारी पुरिशने पढ़े हैं कोई नाम है इसी तुलुप से बड़ा स्काम है जिसमें इनको भी सजारों कहीं नाम है तर्टी सिम के बारे में जो इनको जानकारी में आया है कि कोई भी आदमी अगर अपना मोबाइल को सिम को पोड़ कराना चाहता दूसरी कंपनी मे तो ये छाता लगा करके रोड में बैठते हैं इनसे बहुत सावधान रहने की जरूरत है क्योंकि ये जैसे ही थम इप्रशन लेते हैं उसकी आईडी लेते हैं तो कई बार लोगों से ये कहते हैं खास करके जो कम जानकार होते हैं गाउं के भोले माने लोग होते हैं उसे कह जनरेट कर लेते हैं और उस पर फिर ठगी का काम सुरू कर देते हैं.